वेल हाई गाइज वेल्कम बेक टो माई चैनल साइन्स लेर्णिंग अकेडमी मैं हूँ आपके एजुकेटर नेहा सैनी आज हम आपका टॉपिक डिसकस करने वाले हैं वाट इस लाइट इयर या फिर क्या होता है परकास वर्ष देखो लाइट इयर की नाम सी आपको पता चला इस दिषिहएं युनिट ओव डिस्टेंच लाइट इयर क्या होती है यूनिट होती है डिस्टेंस धी जो मेल व्मर्ष गरे लाइट करने के लिए ठीव क्यों टोनीवेर्णित करने की तो आप ख़ले ही नहीं जिथ वीहां जलुत है आपके यूनिवेर्स की बात करते हो त अगर हम दूरी नापे तो इसके थरूर नापे जाती है वह आपके लाइटियर के थरूर ही नापे जाती है अब ऐसा क्यों होता है हम अर्थ पे हैं अर्थ पर में किसी भी स्टेड में या किसी भी गाउं में जाना है तो किलोमेटर्स या मायल्स हम उसको नाप सकते हैं बहु जो कि अर्फ से बहुत सादा दूर है ठीक है तो उनकों आपने के लिए किलो मीटर का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं क्यों कि नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसकी वैल्यू इतनी जादा आती है कि आप उसको ना तो इसली लिख सकते हो नहीं उसको बोल सकते हो ठीक है कि अगर आप उस आप्रोक्स की बात करें जो पूरी आती है जो एक्जेक यूनिट जो आती है वो 299 792 km per second आती है ठीक है तो इसको एप्रोक्स हमने लिख दिया 3,000 km per second 299 792 km per second किसकी स्पीड है लाइट की स्पीड है अब देख लेते हैं कि अगर हम निकाले वो कितना है तो हम क्या करेंगे, speed of light into 60 seconds into 60 minutes into 24 hours into 365 days जो कि आपके पूरे एक साल के अंदर होते हैं तो इसके जो value आएगी, वो 9460800000000 किलोमेटर यानि की trillions में इसकी value आ रही है अब इतने किलोमेटर यानि की एक light year की सिर्फ ये value आई है और जो हमारे अर्थ से इतने सारे प्लैनेट से हो तो कहीं-कही light year समसे दूर है तो उसकी value निकालना और लिखना कितना मुश्किल होता है इस वज़े से हमने light year का सित्माल किया है कि हम उसको बहुत easily express भी कर सके, लिख भी सके और बोल भी सके तो इसलिए light year का सित्माल किया जाता है जैसे कि example है जो अर्थ से आपका sun है वो 8.24 light minute दूर है ठीक है अर्थ से आपका moon जो है वो 1.29 light second दूर है अभी light minute and second का क्या मतलब है अभी ये देख लेते हैं देखो एक light minute जो होती है वो 17987547 km के एकवल होती है और एक second जो होता है आपका 1 light second जो होता है वो एकवल होता है 299793 km के एकवल ठीक है यानिक ही 1 light second इकवल टू 2,99793 km तो जो आपका moon है वो कितना है 1.2 light second आपके एकवल है तो 1.2 को आपको 299793 से इंटू करना पड़ेगा ठीक है तब जाके आपके value km में आएगे हो फिर आपको इतने साल लगेंगे इसको आने के लिए आपके पास तो बहुत जादा लंबा हो जाता है अगर हम इसको किलो मीटर में निकालते है तो इसलिए हम इसका light year का इस्तमाल करते हैं जो कि एक इस्टेंडर यूनिट है किसी भी एक्स्टरनोमिक को एक्सप्रेस करने के लिए आपके universe के अंदर जो distance इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम यूज करते हैं light year का इसके साथ साथ कुछ examples हम और देख लेते हैं जैसे कि आपका है अर्थ से मार्स कितने दूर है अर्थ से मार्स जो है वो 12.7 light minute दूर है अर्थ का जो सबसे नेरे स्टार है प्रोग्जीमा सेंचुरी वो कितने दूर है वो आपका 4.3 light year दूर है फिर इसके साथ साथ आपका आता है एक Milky Way Milky Way यानि की आकाश गंगा तो आकाश गंगा कि अगर हम सेंटर तक की बात करें न तो आपका 26000 light year दूर है अभी तो सिफ हमने एक पॉइंट तक की बात की है वो बहुत बड़ी होती है अगर हम उसका आगे तक उसके दूसरे पॉल पर जाए तो उसके डबल से भी बहुत जादा वैल्यू आईगी ठीक है तो बहुत जादा दूर हो जाएगा आपका यह Milky Way और आपकी जो नेबरिंग गलैक्सी है एंड 2.5 million light years लगेंगी अगर उसकी एक किरन भी आप तक पहुंचती है तो ठीक है तो इतनी जादा किलो मिटर में हम कैसे वैल्यू निकाल सकते हैं तो इसलिए हम इसका इस्तुमाल करते हैं light years का इन सा वैल्यू को निकालने के लिए यह था आपका लेसन जिसमें आज हमने डिसक मेसलिए तरह को किलो में वैल्यू में आप सकते हैं बहुत लंभी वैल्यू बहुत लाया या रखने चैनल को ठीक है शेयर करो जितना ज्यादा हो से कि इतना ज्यादा शेयर करो लाइक करो वीडियो को तो मिलते हैं नेक्स क्लास में थैंक यू टू अल